नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पे। आज मैं आप लोगों के साथ साझा करूंगी सूजी का idli recipe, जो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पंजी बनकर तैयार होएगा। तो एक बार इस तरीके से बनाइए सूजी का idli, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और परफेक्ट बनकर तैयार होएगी। सूजी का idli बनाने के लिए यहाँ पर मैंने मोटे वाले सूजी का लिया है। अब यहाँ पे लेंगे एक बाउल, बड़ा वाला कटोरा है, उसके अंदर डालेंगे सूजी। यहाँ पर मैंने लगभग दो कटोरी का सूजी लिया है और एक बड़ी कटोरी का लिया है दही। घर की दही है, अच्छी क्वालिटी की दही है, ज़्यादा खट्टी वाली नहीं है। अब इसको भी डाल लेंगे सूजी के अंदर और मिक्स करेंगे, अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे एक चम्मच की सहायता से। ये देखिए, अब थोड़ा सा डालेंगे इसमें पानी। चम्मच की सहायता से इसे अच्छे से मिक्स करते जाना है। पानी डालेंगे और अच्छे से इसको फेंटेंगे और 10 से 12 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे, एक बर्तन की सहायता से ढक के। यदि यह recipe पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। ये देखिए, 10 से 12 मिनट बाद घोल थोड़ा गाढ़ा हो चुका है। अब डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से एक परफेक्ट घोल तैयार करेंगे। यहाँ पर मैंने एक पैकेट इनो लिया है। अब इस घोल को आधा आधा भागों में बांट लेंगे और एक चम्मच इसमें डालेंगे इनो और दूसरे वाले भाग में भी आधा इनो यूज कर लेंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे और इनो को फटाफट मिक्स करेंगे और इसे idli स्टैंड में फैला लेंगे। idli स्टैंड पर मैंने ऑयल ग्रीस कर लिया है। इधर एक भगोने में पानी रखा था, पानी अच्छे से गर्म हो चुका है तो उसके अंदर रख दिया है idli स्टैंड और दूसरे भगोने से ढककर पका लिया है। बारह से पंद्रह मिनट में देखिए अच्छे से स्टीम हो चुके हैं और बिल्कुल सॉफ्ट और स्पंजी बनकर तैयार हुआ है। एक चाकू की मदद से इसको इस तरह से निकाल लेंगे। इस तरह से बनी हुई idli काफ़ी सॉफ्ट और स्पंजी बनकर तैयार होती है। तो एक बार आप अवश्य ट्राई करिए। आप इस चाहें तो इसे फ्राई भी कर सकते हैं और प्लेन भी ले सकते हैं सांभर के साथ। तो इस तरह से एक बार अवश्य ट्राई करिए और हमारे चैनल को लाइक, शेयर करना न भूलें।